नमस्कार, मैं भारती कपासिया, आप देख रहे हैं आईपीएल 27। चेन्नई सुपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच IPL 2023 का सत्रहवां मुकाबला चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला गया। इस मैच में राजस्थान रॉयल्स ने चेन्नई सुपर किंग को तीन रनों से हरा दिया। राजस्थान रॉयल्स के लिए यह मैच बेहद खास रहा। इस मैच में मिली जीत के साथ ही उनकी टीम अंक तालिका में पहले स्थान पर पहुंच गई है, लेकिन उनके लिए यह मैच और भी खास तब हो गया जब उन्होंने इस जीत के साथ 15 साल के एक लंबे इंतजार को खत्म कर दिया। चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले गए इस मैच में राजस्थान रॉयल्स ने सीएसके को तीन रनों से हरा दिया। रोमांच से भरे इस मैच को जीत राजस्थान ने स्टेडियम में बैठे चेन्नई के फैंस को निराश कर दिया। आपको बता दें, राजस्थान रॉयल्स ने 15 साल से एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में एक भी मैच नहीं जीता था। उन्होंने साल 2008 में पहली बार सीएसके को उनके घरेलू मैदान पर हराया था। उसके बाद से सीएसके ने इस मैदान को किले में बदल दिया और इस 15 सालों के बाद राजस्थान की टीम भेज सकी। बतौर कप्तान धोनी के 200वें मुकाबले में राजस्थान ने यह कारनामा किया। इस मैदान पर दोनों टीमों के बीच कुल आठ मुकाबले खेले गए। इनमें से सीएसके ने छह और राजस्थान ने दो जीते। चेन्नई सुपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेले गए इस मैच में सीएसके के कप्तान ms dhoni ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने मैदान पर उतरी राजस्थान रॉयल्स की टीम ने निर्धारित 20 ओवर में आठ विकेट खोकर एक रन बनाए। इस दौरान जोस बटलर ने अर्धशतकीय पारी खेली। उन्होंने 36 गेंदों पर बावन रन बनाए। दूसरी पारी में एक सौ छिहत्तर रनों का पीछा कर रही सीएसके की टीम निर्धारित 20 ओवर में 6 विकेट खोकर एक सौ बहत्तर रन ही बना सकी और राजस्थान ने यह मुकाबला जीत लिया। आपको बता दें, धोनी का जादू भी नहीं दिला पाया सीएसके को जीत। जानिए आखिरी ओवर की पूरी कहानी। जी हाँ, इस पर एक बार नजर डाल लेते हैं। आपको बता दें, IPL 2023 का सत्रहवें मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स की टीम ने चेन्नई सुपर किंग्स को तीन रनों से हराकर रोमांचक मुकाबला जिताया। इस मैच में टॉस जीतकर सीएसके के कप्तान mahendrasinghdhoni ने पहले गेंदबाजी का फैसला किया। पहले खेलते हुए राजस्थान ने आठ विकेट पर एक सौ पिछहत्तर रन बनाए। जवाब में आखिरी गेंद तक चले मैच में राजस्थान ने बाजी मारी। राजस्थान रॉयल्स द्वारा दिए गए एक सौ छिहत्तर रनों का पीछा करने उतरी सीएसके की टीम के लिए शुरुआत खास नहीं रही और उनके स्टार ओपनर ऋतुराज गायकवाड़ सिर्फ आठ रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद डेविड कॉनवे और अजिंक्य रहाणे ने एक बड़ी साझेदारी लगाते हुए सीएसके की मैच में वापसी कराई, लेकिन इसके बाद मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आए शिवम दुबे, मोइन अली और अंबाती रायडू कुछ खास नहीं कर पाए। ऐसे में यहां से जिम्मेदारी mahendrasinghdhoni और रविंद्र जडेजा के कंधों पर आ गई। आखिरी के दो ओवर में सीएसके को 40 रनों की जरूरत थी। धोनी और जडेजा की जोड़ी ने जेसन होल्डर के ओवर में 19 रन बटोर लिए। आखिरी ओवर को फेंकने की जिम्मेदारी संदीप शर्मा को मिली और बचाने के लिए 21 रन थे। इस ओवर की दूसरी और तीसरी गेंद पर संदीप ने छक्के खाए और मैच सीएसके के हाथों में आ गया, लेकिन आखिरी में संदीप ने दो यॉर्कर फेंक अपनी टीम को जीत दिला दी। धोनी 17 गेंदों पर 32 और जडेजा 15 गेंदों पर 25 रन बनाकर नाबाद रहे। पहले खेलते हुए राजस्थान की शुरुआत उसी तर्ज तर्रार अंदाज में हुई जैसे अब तक होती आई है। लगातार चौथी बार टीम ने पावर प्ले में 50 से अधिक रन बनाए। हालांकि ओपनर यशस्वी जायसवाल कुछ खास नहीं कर सके और सिर्फ 10 रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद देवदत्त पडिक्कल ने 38 रन बनाकर बावन रनों की अर्धशतकीय पारी खेलने वाले जोश बटलर के साथ दूसरे विकेट के लिए 77 रन लिए। फिर रविंद्र जडेजा ने पहले पडिक्कल और फिर डक पर कप्तान संजू सैमसन को आउट कर दो बड़ी सफलताएं दिलाई। जडेजा चार ओवर में 21 रन देकर दो विकेट लेते हुए सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज बने। तुषार देशपांडे और आकाश सिंह ने रन जरूर लुटाए, लेकिन दोनों को दो-दो सफलताएं मिली। मोइन अली ने भी एक विकेट अपने नाम किया। अभी के लिए इतना ही। ऐसी तमाम जानकारी से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए आईपीएल 27।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।